न्याय थाने बिलासपुर के सीपत थाना क्षेत्र में एक तेज रफ्तार कोयले से भरा ट्रेलर अनियंत्रित होकर पलट गया। इस हादसे में मोड़ के पास खड़ी एक बच्ची और तीन पुरुष ट्रेलर की चपेट में आकर गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें इलाज के लिए सिम्स और अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। सीपत चंगूरी निवासी शिवशंकर शुक्रवार को अपनी बच्ची कृष्णा कुमारी के पैर का इलाज कराने के लिए सीपत के पास स्थित अस्पताल लेकर जा रहा था। लगरा पुल के आगे पंधी मोड़ के पास पहुंचे ही थे कि इस दौरान कोयले से भरी तेज रफ्तार ट्रेलर यहां खड़े सभी को अपनी चपेट में लेते हुए अनियंत्रित होकर पलट गई। इस घटना में शिवशंकर और उसकी बच्ची कृष्णा कुमारी सहित दो अन्य पुरुषों को गंभीर चोटें आई हैं। मौके पर मौजूद क्षेत्रवासियों ने इसकी सूचना सीपत पुलिस को दी। पुलिस ने तत्काल जन सहयोग और जेसीबी से कोयले में दबे लोगों को बाहर निकाला।